नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो इस अर, आ, मतलब रैली मार्केट में इस कंपनी ने लगातार लगातार गिरावट दिखाया और अभी देखा जाए तो उस सेक्टर में जिस सेक्टर से कंपनी बिलोंग करते हैं उस सेक्टर में कंपनी सबसे खराब परफॉर्मेंस अभी दिखा रहा है। देखिए, खराब परफॉर्मेंस का मतलब ये नहीं कि कंपनी ने आ, कुछ मतलब रिजल्ट खराब किया, कंपनी ने प्रॉफिट बहुत बड़ा लॉसेस किया, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। फिर भी कंपनी का जो हालत देखेंगे तो कंपनी लगातार लगातार गिरते जा रहा है। कंपनी का जो अभी सिचुएशन है, कंपनी 52 वीक के लो के ट्रेड कर रहा है। तो 52 वीक के लो के रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो इस तरीके से ट्रेडिंग करने के पीछे कारण कौन सा है और कंपनी का अभी हालत क्या है, क्या फ्यूचर में वो फिर से खड़ा हो पाएंगे, क्या फिर से वो ग्रोथ कर पाएंगे, तो इसी के बारे में डिस्कशन करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि आज का जो टॉपिक है, आज का जो स्टॉक है, वो एक रियलिटी सॉरी एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी जाकर कर लीजिए और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप डेली बेसिस अर्निंग करना चाहते हैं तो सारे लिंक्स आपको नीचे मिल जाएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहली बात, आप एक बार ध्यान से देखिएगा कि कंपनी कौन सा है। कंपनी का नाम है TV18, मतलब नेट TV18 ब्रॉडकास्ट। तो न्यूज़ 18 नेटवर्क जो आप सभी जानते हैं, ये एक पॉपुलर न्यूज़ चैनल है। तो इस कंपनी का टोटल जो चैनल्स है वो 20 चैनल्स है। तो 20 चैनल्स में कितना कंपनी का व्यूअर्स है, 67.6 करोड़ का व्यूअर्स है। तो 15 लैंग्वेज में कंपनी टेल, टेलीविजन को चलाते हैं। तो एक डेटा आपको दिखा रहा हूँ, देखिए आप देख सकते हैं टीवी जितने सारे चैनल्स है, जितने सारे न्यूज़ चैनल्स है, उसमें आप देखेंगे तो आप देखेंगे तो टाइम्स टाइम्स न्यूज़ है, साथ ही साथ रिपब्लिक टीवी है, टीवी इंडियन टीवी टेलीविज़न है, सी एन सी एन एन है, साथ ही साथ और भी देखिए BBC, Mirror India, ahead, news X, तो ये सारे कंपनी सबको दिखेगा। फिर भी आपको जो चीज़ नहीं दिखेगा वो है नाइन टीवी न्यूज़ नेटवर्क 18। तो कंपनीज के जो परफॉर्मेंस है आप देखेंगे तो कंपनी 18 प्लस वन, मतलब कंपनी पहले 18 चैनल था, अभी 19 चैनल बन चुके हैं। तो इस कंपनी का जो चैनल्स है वो कौन सा कौन सा है आप एक बार ध्यान से देखिएगा, कंपनी का चैनल कौन सा है। अब सब कलर्स तो नाम सुने ही होंगे, तो बहुत सारे लोग तो कलर्स का चैनल्स भी देखते हैं। तो कलर्स का जो चैनल्स होते हैं, जितने सारे चैनल्स होते हैं, ओडिशा है, तमिल है, तेलुगु है, बंगाली है, हिंदी है, मराठी है, तो कलर्स के बहुत सारे चैनल्स होते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे तो हिस्ट्री TV18 इसी का ही चैनल है। निक जो कार्टून्स का चैनल है, निक निक जूनियर, साथ ही साथ निक डाउन्स।
यहाँ पे देखिए एम टी वी जो आप गाने सुनने के लिए यूज़ कर मतलब चैनल्स देखते हैं, वी एच वन इसी का ही चैनल है। साथ ही साथ आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कैपिटल 18, साथ ही साथ यहाँ पे देखिए बुक माई शो ये भी एक चैनल है। सी एन बी सी कितने बड़े चैनल आप देख सकते हैं, वो इसी का ही चैनल है। सी एन बी सी उसी का ही चैनल है। तो सोचिए यहाँ पे जितने सारे कंपनीज के नाम देखे, यहाँ पे देखिए सी एन एन न्यूज़ 18 इसी का ही चैनल है। और तो देखा जाए तो कंपनी इंडिया के फोर्थ लार्जेस्ट टेलीविजन इंडस्ट्रीज है इस फील्ड में। तो आप कहेंगे सर ये सारे चीज़ देखिए मनी कंट्रोल जिस साइट के माध्यम से मैं बहुत सारे आपको न्यूज़ दिखाता रहता हूँ वो इसी का ही कंपनी से। तो इस कंपनी का मुझे एक चीज़ बहुत अच्छा लगा, वो है क्या, कंपनी न्यूज़ चैनल के इंडस्ट्रीज़ में है। इस इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रगल मोड में होते, होते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपटीशन होते हैं। उस कंपटीशन को भी कंपनी बीट करने के लिए हमेशा कोशिश करते हैं। तो कंपटीशन जाना हो, ज़्यादा होने के कारण कंपनी का जो प्रॉफिटेबल मार्जिन है वो घटते चले जा रहे हैं। क्योंकि आप देखेंगे तो आज कोई भी न्यूज़ देखना चाहेंगे तो आप ऑब्वियसली न्यूज़ चैनल के अलावा आप सोशल मीडिया के ऊपर भी देख लेते हैं। बहुत सारे आ, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है जहाँ से आपको न्यूज़ देखने को मिल जाता है। तो इसीलिए कंपटीशन ज़्यादा होने के कारण इस तरीके से कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन बहुत इम्पेक्ट पड़ता है। अगर इस कंपनी का मैं प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो क्वार्टरली में आपको दिखा दूँ, कंपनी ऐसे नहीं कि कंपनी ने प्रॉफिट नहीं किया, मगर प्रॉफिट का हालत देखिए। पहले कुछ क्वार्टर्स में कोविड के सिचुएशन में भी कंपनी ने अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट किया। तब अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होने का एक पीछे कारण भी है, लोग घर में था, घर में होने के कारण लोग कंटिन्यूअसली कोविड के जो सिचुएशन है उसको ट्रैक करने के लिए, उसको देखने के लिए न्यूज़ चैनल सारा दिन खुला रख के देखते रहते थे। देखिए मैं खुद घर में मैं न्यूज़ मतलब न्यूज़ चैनल को ज़्यादा नहीं देखता हूँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से न्यूज़ देख लेता हूँ। तो मेरे घर में मेरे पिताजी जो है, मैं मैं देखता हूँ उस टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा टाइम वो न्यूज़ चला कर ही बैठ बैठे रहते थे। तो इसका मतलब हर घरों में वो न्यूज़ देखते रहते थे। तो इसीलिए उस टाइम में कंपनी का रेवेन्यूज बहुत शानदार देखने को मिला। अभी तो सारे सब कुछ नॉर्मल हो गया, कोविड के सिचुएशन अभी उतना इम्पेक्ट नहीं है, तो लोग घर से बाहर निकल गए, काम में चले गए, ऑफिस में चला गया, तो लोगों को टाइम उतना नहीं मिला, तो इसलिए वो न्यूज़ चैनल उतना नहीं देखते थे। इसीलिए कंपनी का रेवेन्यू जो है वो लगातार लगातार गिरते जा रहा है। तो आपको पॉइंट इस पॉइंट को नोट करना है कि कंपनी कब ग्रोथ किया और कब डाउन हुआ। ग्रोथ तब होता है जब लोग घर के अंदर होते हैं, घर में बंद रहते हैं, तब इस तरीके से कंपनीज का ग्रोथ होगा। अगर लोग काम में चले जाएंगे, लोग बाहर में चले जाएंगे, तो इस तरीके से कंपनीज का ग्रोथ और पोटेंशियल कम हो जाएगा। तो आप इसीलिए कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस आप ईयर ऑफ ईयर देखिए तो पहले कंपनी तो लॉसेस में चल रहा था 2011 में, 2012 में, 2013 में कंपनी लॉसेस में था। उसके बाद फिर से लॉसेस को तो रिकवरी किया। अभी जो हालत है, अभी जो परसेंटेज है, आप देखेंगे कंपनी अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट को जनरेट तो किया। अभी देखना है कंपनी कितने दिन तक इसको जनरेट कर पाते हैं।
तो मुझे लगता है कंपनी में इस तरीके से हालत होने के मतलब आज कंपनी आप देखेंगे तो कंपनी फोर्थ नवंबर में थर्टी फोर रुपीज़ का लो कर कर गए थे। इसका मतलब कंपनी अभी भी थर्टी फोर सॉरी कंपनी अभी भी देखा है तो कंपनी फिफ्टी टू वीक लो के रेंज में काम कर रहा है, तो इसलिए कंपनी कंटिन्यूसली गिरते जा रहा है। तो ऐसे क्या कंपनी डिलीवरी का रिपोर्ट दिखा दो तो कंपनी उतना खास डिलीवरी भी नहीं उठा जा रहा है। इसका मतलब कंपनी के ऊपर डिलीवरी लोग उतना ज़्यादा नहीं उठा रहा है। तो अभी देखना है क्या इस कंपनी के ग्रोथ क्या है। तो आपको मैं एक चीज़ दिखा दूं, कंपनी का सेल्स ग्रोथ बहुत अप्स एंड डाउन में है। दस साल में ठीक था, पाँच साल में ठीक था, तीन साल में कम हो गया था, और अभी करंट सिचुएशन में, करंट ईयर में चलो ठीक ठाक है ईयर, माने मतलब आप देखेंगे तो प्रॉफिट ऑफ ग्रोथ के बारे में बात करूँ तो 10 साल में 21 परसेंट, तीन साल में वन हंड्रेड फोर्टी फाइव परसेंट और तीन सॉरी पाँच साल में one hundred forty five percent और तीन साल में फोर्टी टू परसेंट का ग्रोथ हुआ। रिटर्न के मामले में कुछ कंपनी कुछ भी रिटर्न नहीं दिया, सिर्फ तीन साल में रिटर्न दिया और इस साल में कंपनी सत्रह परसेंट तक आपको लॉसेस दिया। तो कंपनी के जो हालत है, अभी आपको मैं इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो प्रोमोटर के बाद आप देखेंगे तो एफ I S ने, डी एस ने माल उठाया है, एकदम छोटा मोटा माल उठाया है, क्योंकि उसको लगता है इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश करने में उसका फंड जो है वो खतरे में होगा, तो इसलिए वो निवेश कम करके रखे हैं। अभी पब्लिक ने बहुत बड़ा माल उठाया क्योंकि पब्लिक को इस तरीके से माल में बहुत पसंद आता है, क्योंकि इसका प्राइस रेंज कितना है आप देखेंगे तो थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास कंपनी ट्रेड कर रहा है। तो कंपनी का हाई हुआ था कितना, एटी रुपीज़ के आसपास, वहाँ से कितना सर्फ गिरावट है आप देख सकते हैं। जो कंपनी इस तरीके से शार्प गिरावट करते हैं ना, तो वो कंपनी से मैं पहले ही मतलब दूर रहता हूँ, क्योंकि जिस कंपनी का धीरे-धीरे ग्रोथ होता है और थोड़ा-थोड़ा करके गिरते हैं, चलो उस कंपनी में स्टेबिलिटी है, इसका मतलब बायर सेलर चाहते हैं उसको मतलब पिक करने के लिए। और इस तरीके से गिरावट हुआ है मतलब हर कोई इंस्टीट्यूशन, हर कोई रिटेल निवेशक इसको माल बेचना स्टार्ट किया, तब माल बेचते गए बेचते गए और स्टॉक में गिरावट होता गया। तो मेरे कहने का मतलब है कंपनी के एक रेंज में आपको यहाँ पे बना के दिया, जो रेंज बहुत स्ट्रांग है, वो रेंज है करीबन थर्टी रुपीज़ के आसपास, थर्टी से देखा जाए तो ट्वेंटी सेवन रुपीज़ के आसपास। तो ये जो रेंज है, ये रेंज क्यों स्ट्रांग है, क्योंकि देखिए यहाँ से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना था, वही कंपनी का अभी सपोर्ट बनेगा। यहाँ पे भी एक सपोर्ट बना था, उस सपोर्ट को तोड़ने के बाद ही एक शानदार रैली देखने को मिला था। तो इस सपोर्ट जो लेवल है, ये जो सपोर्ट है, अगर इसको तोड़ता है तो नेक्स्ट जो गिरावट है, आपको कोविड के सिचुएशन में जो गिरावट हुआ था बारह रुपीज़ के आसपास, इस रुपीज़ तक आ, देखने को मिल सकता है अगर इस लेवल को तोड़ता है तो।
तो आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद कंपनी के ऊपर कोई भी डिसीजन लेना, क्योंकि मैं टोटल वीडियो एजुकेशन पर्पस में बनाया था, क्योंकि इस कंपनी का जो हालत है आप अभी देखेंगे, इस कंपनी का जो लॉन्ग टर्म विजन का हालत है, कंपनी करीबन करीबन 57% तक लॉसेस कंपनी दे चुके हैं और आज भी लाइफ टाइम लो के आसपास है, कभी भी लाइफ टाइम लो ब्रेकआउट कर सकते हैं। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो मेरा वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।